हमारे सोलर सिस्टम में सन यानी सूरज स्टार है। स्टार वो होता है जो खुद तो इंटैक्ट रहता है, लेकिन उसके गिर्द प्लैनेट्स घूमते हैं, रिवॉल्व होते हैं। हमारे सोलर सिस्टम में इस वक्त आठ प्लैनेट्स हैं। इनमें से चार तो वो हैं जिनकी सतह सॉलिड है। तो ये हो गया एक हिस्सा। इसके बाद आती है एस्ट्रॉयड बेल्ट। इसी एस्ट्रॉयड बेल्ट से अगर कोई ज़र्रा ज़मीन की तरफ आता है तो इसको हम कॉमेट कहते हैं। और एक छोटे से छोटा कॉमेट भी इतना बड़ा होता है कि पूरे के पूरे शहर तबाह कर दे। तो चार प्लैनेट्स जिनकी सतह सॉलिड होती है, उसके बाद एस्ट्रॉयड बेल्ट आती है। उस एस्ट्रॉयड बेल्ट के बाद आते हैं वो कुर्रे, वो चार कुर्रे जिनकी सतह गैस है। तो कुर्रों यानी प्लैनेट्स की दो किस्में हो गई, एक वो जो कि सॉलिड सतह के होते हैं और दूसरे वो जो कि गैस की सतह के होते हैं। वो प्लैनेट्स जो कि गैस पर मुश्तमिल हैं उनमें तो ज़िंदगी मुमकिन ही नहीं। अब बचे वो चार कुर्रे जो सॉलिड सतह के हैं। इनमें से वीनस और मरकरी को तो आप छोड़ दें क्योंकि सूरज से बहुत करीब हैं, इसलिए बहुत गर्म है। तीसरा बचा ज़मीन जहाँ पर हम रहते हैं, और चौथा बचता है मार्स जहाँ पर हम ज़िंदगी ढूंढ रहे हैं। और कहा जाता है कि ज़िंदगी कुछ आसार वहाँ मिले हैं क्योंकि वहाँ पानी जमी हुई शक्ल में मिला है, और जहाँ भी पानी होगा वहाँ ज़िंदगी होगी। तो हमने देखा कि स्टार वो हैं जो कि इंटैक्ट होते हैं, रोशनी और तवानाई का मरकज़ होते हैं और प्लैनेट्स इनके गिर्द घूमते हैं। ज़मीन चूँकि सन का प्लैनेट है तो ज़मीन सूरज के गिर्द चक्कर लगाती है, और जब एक चक्कर पूरा हो जाता है तो उसको हम एक शमसी साल, एक साल कहते हैं, जो कि तीन सौ पैंसठ दिन का होता है। इस चक्कर को कहते हैं रिवॉल्वमेंट। ज़मीन रिवॉल्वमेंट के साथ साथ रोटेशन भी करती है। प्लैनेट्स को एक और चीज़ अल्लाह ने अता की होती है, वो है सैटेलाइट। सैटेलाइट वो होती है जो कि प्लैनेट के गिर्द घूमती है। तो हुआ ये कि ज़मीन सूरज के गिर्द घूम रही है, जिससे हमारे साल बन रहे हैं, और चांद ज़मीन के गिर्द घूम रहा है, तो ज़मीन की रिवॉल्वमेंट से साल बनता है और ज़मीन की रोटेशन से दिन बनता है। जैसा कि हमने डिस्कस किया कि स्टार जो है मेन सोर्स ऑफ लाइट और एनर्जी होता है कुर्रों की, वो जो रोशनी देता है वो उसकी अपनी होती है, जबकि मून जो कि सैटेलाइट है वो जो रोशनी दे रहा है वो उसकी अपनी रोशनी नहीं होती, बल्कि वो सूरज, ज़मीन और चांद का एक ऐसा ट्रायंगुलर है जिसके तहत ये रोशनी हमको आती है। मगर ये बात कि चांद की रोशनी इसकी अपनी नहीं, ये तो हमें आज पता चली है, मगर इस बात को चौदह सौ साल पहले कुरान करीम ने बता दिया था, जब अल्लाह कहता है कि अल्लाह वो है जिसने आफताब यानी सूरज को चमकता हुआ बनाया और चांद को नूरानी बनाया। सूरज की रोशनी के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है ज़िया, और चांद की रोशनी के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है नूर। दोनों के माने रोशनी के, मगर कुछ फ़र्क के साथ। ज़िया माने हैं बहुत रोशनी, और वो रोशनी जो कि खुद पैदा करदा हो, जबकि नूर के माने होते हैं कम रोशनी और वो रोशनी जो कि खुद की पैदा करदा ना हो। इसी फ़र्क को कुरान ने दूसरी जगह बयान किया, जब अल्लाह कहता है कि चांद को खूब नूरानी बनाया और सूरज को सिराज बनाया। सिराज के माने भी रोशन चिराग होता है, वही ज़िया वाले माने, लेकिन चांद के लिए यहाँ भी लफ्ज़ नूर का इस्तेमाल हुआ, यानी कि वो रोशनी जो कि उसकी अपनी नहीं।
ये बात कि चांद की रोशनी इसकी अपनी नहीं, ये बात सिर्फ वही बता सकता है जिसने इस कायनात को बनाया था। और ये बात अगर कुरान करीम में तो इससे साफ मतलब है कि ये किताब उस खालिक की किताब है जिसने इस कायनात को बनाया। और जैसा कि हम आज जानते हैं कि ज़मीन रिवॉल्व भी कर रही है और रोटेट भी कर रही है, लेकिन ये बात कि ज़मीन हालत हरकत में साकिन नहीं है, चौदह सौ साल पहले कोई इंसान बता सकता था ये? लेकिन कुरान ने ये बात बताई। जब कुरान कहता है कि इसने पहाड़ों की मेखें ठोक कर ज़मीन को ऐसा कर दिया कि तुम इस पर आराम और सुकून से बैठे रहो और वो तुम्हें लेकर घूमती रहे। हमारी मॉडर्न साइंस ने आज कहीं जाके ये डिस्कवर किया है कि सारे कुर्रे अपने अपने ऑर्बिट्स में मूव कर रहे हैं, लेकिन इस बात को भी कुरान करीम ने चौदह सौ साल पहले बता दिया था कि वही अल्लाह है जिसने रात और दिन सूरज और चांद को पैदा किया और हर एक अपने अपने दायरे में अपने अपने ऑर्बिट में महवे हरकत है। हमारी मौजूदा साइंस इनके बारे में बताती है कि सूरज और तमाम कुर्रे या सयारे एक साथ बनाए गए एक cloud of gas and dust से, जिसको सोलर नेबुला कहते हैं। इसी बात को कुरान करीम इस तरह बताता है कि ज़मीन और आसमान बाहम मिले हुए थे, फिर हमने जुदा कर दिया। और जिस गैस और डस्ट के बादल को आज की साइंस सोलर नेबुला कहती है, कुरान इसको कहता है फिर अल्लाह आसमान की तरफ मुतवज्जा हुआ और वो धुआं सा था। आप देख रहे हैं कि कैसे कुरान वो हकाइक अपने अंदर रखता है जिसको अब कहीं जाके हम डिस्कवर करते जा रहे हैं। हमारी मौजूदा साइंस ने सूरज को डिक्लेयर किया है एज ए स्टार, और स्टार को उन्होंने इस तरह डिफाइन किया है कि वो चीज़ जो कि हरकत ना करती हो, इंटैक्ट हो और जिसके अराउंड कुर्रे हरकत कर रहे हों। लेकिन ये बात कि सूरज इंटैक्ट है और वो हरकत नहीं कर रहा, ये मुझे कुरान से नज़र नहीं आती। अल्लाह कुरान में कहता है सूरज और चांद एक हिसाब के पाबंद हैं, और अल्लाह ताला दूसरी जगह कुरान में कहता है कि आफताब और महताब को एक कानून का पाबंद किया है। एक कानून यानी कि चांद का तो हमने कानून समझ लिया है कि वो रिवॉल्व कर रहा है ज़मीन के गिर्द, तो जब चांद और सूरज एक ही कानून के तहत हैं तो इसका मतलब ये हुआ सूरज भी रिवॉल्व कर रहा है। लेकिन ये बात अलग है कि हमारी मौजूदा साइंस शायद अभी सूरज के किसी ऑर्बिट का अहाता नहीं कर सकी है। अब इससे थोड़ा सा और आगे बढ़ें। अरबी ज़बान में अर्ध के लग़वी माने होते हैं लोएस्ट पॉइंट, इसी वजह से अर्ध को ज़मीन कहते हैं, और समा के लग़वी माने होते हैं हाईएस्ट पॉइंट, इसीलिए उसको आसमान कहते हैं, क्योंकि आसमान हमारी हद्दुल निगाह पे नज़र आता है, इंतहाई बुलंद नज़र आता है। लेकिन अगर हम साइंटिफिक टर्म में इसको समझने की कोशिश करें तो ज़मीन का आसमान होगा सूरज, क्योंकि सूरज ज़मीन का मुंतहा है, आखिरी पॉइंट है, हाईएस्ट पॉइंट है, वो उसी के गिर्द घूम रही है, तो इसलिए ज़मीन का हाईएस्ट पॉइंट होगा, ज़मीन के लिए समा होगा सूरज।
तो हमारी ज़मीन का आसमान हुआ सूरज, ये हो गया एक आसमान। और जैसा मैं कुरान से समझाऊं कि सूरज भी अपने मदार में घूम रहा है, तो सूरज जिस चीज़ के गिर्द घूम रहा है वो आसमान होगा सूरज का, वो आखिरी पॉइंट, हाईएस्ट पॉइंट होगा सूरज के लिए। तो सूरज जिस मदार या ऑर्बिट में घूम रहा होगा उसका जो आखिरी पॉइंट होगा, हाई जिसके गिर्द वो घूम रहा होगा, वो आसमान होगा सूरज का, और ये हो गया दूसरा आसमान। तो जिस तरीके से ज़मीन एक वाहिद प्लानट नहीं है, इसी तरीके से उस आसमान का वाहिद प्लानट सूरज नहीं होगा, और भी प्लैनेट्स होंगे। तो ये हो गए दो आसमान। इस तरीके से करते करते सात आसमान अल्लाह ताला कुरान में एक्सप्लेन करता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इस व्लॉग में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी, और अगर कोई सवाल है तो कमेंट में कीजिए, और इस एफर्ट को पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर दबाएँ। शुक्रिया।